चींतिया सामाजिक कीट है जो 12,000 से अधिक ग्यात प्रजातियों के साथ फॉमिसिरे परिवार से संबंधित हैं। वे अंटार्क्टिका को छोड़कर हर महादवी पर पाए जाते हैं और कॉलनिय या घोस्लों में रहते हैं जो कुछ व्यक्तियों से लेकर लाखो चींतियों तक हो सकते हैं। चींतियों की एक उच्च संदठित सामाजिक संदचना होती हैं जिसमें विभिन्न प्रकार की चींतिया कॉलनी के भीतर विशिष्ट भूमिकाय निभाती हैं जैसे श्रमिक, सैनिक और प्रजन चींतिया। चींतियों का एक लंबा विकासवादी इतिहास है और वैज्ञानिकों का मानना है कि वे एक सो मिलियन वर्ष पहले ततया जैसे पूर्वजों से विक्सित हुई हैं। चीन्तिया अविश्वस्निय रूप से विविध है और चीन्तियों की कई अलग-अलग प्रजातिया है जिन में से प्रत्तेक का अपना अनूठा अनुकूलन और व्यवहार है उदाहरन के लिए कुछ चीन्तिया कठोर रेगिस्तानी वातावर्ण में रहने के लिए विक्सित हुई है जबकि अन्य प्रत्वी के चुम्बकी अक्षेत्र का उप्योग करके नेविगेट करने में सक्षम है चीन्तियों की सबसे आकरशक विशेशताओं में से एक उनकी अत्यधिक संदथित सामाजिक संदचना है चीन्तिया कॉलनियों या घोसलों में रहती है जो कुछ व्यक्तियों से लेकर लाखों चीन्तियों तक हो सकती है प्रत्ते कॉलनी में एक रानी चीन्ती होती है जो अंडे देने के लिए जिम्मेदार होती है और बड़ी संख्या में शमिक जो कॉलनी के भीतर विभिन्न कार्य करती है कुछ चींतिया सैनिक भी होती है जो शिकारियों से कॉलोनी की रक्षा करती है जबकि अन्य प्रजन चींतिया होती है जो संभोग करने और नई कॉलोनिया शुरू करने के लिए जिम्मेदार होती है चींतिया रासायनिक संकेतों ध्वनियों और स्पर्ष सहित विभिन्न प्रकार के संकेतों का उप्योग करके एक दूसरे के साथ संभाद करती है वे फेरोमोन्स नामक रसायनों का उप्योग ट्रेल्स छोडने के लिए करते हैं जो अन्य चींतियों को खाद्य स्रोतों का पाल इस्रे के साथ संभाद करने के लिए अपने पैरों या शरीर के अन्य अंगों को आपस में रगड कर भी ध्वनी उत्पन्न कर सकती हैं। चीन्तियों को उनकी अध्भुत ताकत के लिए जाना जाता है। और वे अपने शरीर के वजन से कई गुना अधिक वजन उठा सकती है। वे जटिल समस्याओं को हल करने के लिए एक साथ काम करने में भी सक्षम है। जैसे कि किसी खाद्य स्रोत के लिए सबसे छोटा रास्ता खोजना या जटिल भूमिगत सुरंगों का निर्मान करना। चींपिया पारिस्थिती की तंत्र के लिए भी महत्वपूर्ण हैं क्योंकि वे कई प्रकार की भूमिकाय निभादी है। वे मिट्टी को हवा देने में मदद करते हैं जो पौधों की वृद्धी के लिए महत्वपूर्ण हैं और वे कीत आबादी को नियंत्रित करने में भी मदद करते हैं। अंत में चीन्टिया अत्यधिक संगठित सामाजिक संगचना, विविद अनुकूलन और प्रभावशाली शक्ती के साथ आकरशक कीरे हैं। वे पारिस्थितिक कंत्र के लिए महत्वपूर्ण हैं और शिकारी से लेकर शिकार तक कई भूमिकाय निभाते हैं। जैसा कि हम इंग जटिल और पेचीदा कीरों के बारे में और अधिक सीखना जारी रखते हैं। हम निश्चित रूप से उनके बारे में और भी आश्चर्य जनक और आश्चर्य जनक तत्यों को उजागर करेंगे।